स्वागत है आप सभी लोगों का भारतीय इतिहास के ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्नों के सुपरफास्ट रिवीजन के लिए जो बार-बार आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। अब तक हम लोगों ने भारतीय इतिहास में टोटल 26 लेक्चर खत्म कर चुके हैं और आज हमें उसी के आगे 27वां लेक्चर स्टार्ट करना है। तो चलिए देखते हैं आज का अपना पहला प्रश्न। हमारा पहला प्रश्न है, पहले प्रश्न में हमें सती प्रथा के बारे में बताया गया है कि ढोल की तेज आवाज़ के साथ एक महिला अपने पति की चिता के साथ स्वतः को जला लेती है। इस भयानक दृश्य का वर्णन किसने किया है? तो इस भयानक दृश्य का वर्णन इब्न बतूता ने किया है। तो आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि मध्यकालीन भारत में सती प्रथा के बारे में जानकारी कहाँ से प्राप्त होती है? तो सती प्रथा के बारे में जानकारी इब्न बतूता की पुस्तक से प्राप्त होती है। ये इब्न बतूता कौन है? मोरक्को यात्री हैं। किसके शासनकाल में भारत आए? मुहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आए थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। बड़े पैमाने बड़े पैमाने पर स्वर्ण मुद्रा यानी सोने की मोहरें किसने चलवाई थी? तो बड़े पैमाने पर यानी बहुत अधिक मात्रा में सोने की जो मोहरें थीं वो कुषाण शासकों ने चलवाई थीं। तो कुषाण शासकों ने बड़े पैमाने पर सोने की मुद्राएं चलवाई थीं। ये सारे वन लाइनर प्रश्न हैं। इन सारे प्रश्नों को एक बार आपको देख लेना है, सुन लेना है। ये सारे प्रश्न आपको रट जाएंगे और इन्हीं में से कोई ना कोई प्रश्न आपकी परीक्षा में आएगा, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं। आगे बढ़ते हैं, केरल चलते हैं हम लोग। तो केरल में एक जगह है जिसका नाम है कोट्टाकल। तो कोट्टाकल में कौन सी चिकित्सा पद्धति प्रसिद्ध है? तो केरल की जगह जो है कोट्टाकल, उसमें आयुर्वेद की चिकित्सा पद्धति बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध है। यानी आयुर्वेद के लिए कौन सी जगह प्रसिद्ध है? कोट्टाकल। और ये कहाँ पर है? केरल में है। आगे बढ़ते हैं। महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन कब स्टार्ट किया था? तो महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन 1920 में स्टार्ट किया था। चौरा चौरी की घटना हुई 1922 में, इसलिए असहयोग आंदोलन को कब बंद कर दिया गया? 1922 में बंद कर दिया गया। तो असहयोग आंदोलन के बारे में जानते रहिए कि ये कब स्टार्ट हुआ और कब बंद किया गया। 1922 में स्टार्ट हुआ, 1920 में। चलिए आगे बढ़ते हैं। बंगाल में स्थायी बंदोबस्त किसने लागू किया था? स्थायी बंदोबस्त का मतलब होता है टैक्स लेने की जो स्थायी व्यवस्था थी वो लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा लागू किया गया था। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके पास प्रश्न है, स्थायी बंदोबस्त से संबंधित कौन है? लॉर्ड कॉर्नवालिस। आगे बढ़ते हैं। बिंबिसार का उत्तराधिकारी कौन है? तो बिंबिसार के जो उत्तराधिकारी हैं उनका नाम है अजातशत्रु। इनको तो आप जानते ही होंगे। बिंबिसार के उत्तराधिकारी यानी पुत्र का क्या नाम है? अजातशत्रु। आगे बढ़ते हैं। भारत के इतिहास में बहुत प्रतापी राजा हुए हैं जिनका नाम है चंद्रगुप्त विक्रमादित्य। इनका दूसरा नाम क्या था? चंद्रगुप्त द्वितीय। विक्रमादित्य इन्होंने उपाधि लिया था। ठीक है, तो ये किस वंश से संबंधित हैं? तो ये गुप्त वंश से संबंधित हैं। आगे बढ़ते हैं। प्लासी का प्रसिद्ध युद्ध, इसके बारे में आप लोगों ने पढ़ा ही होगा। तो ये प्लासी का मैदान है कहाँ पर? तो ये जो प्लासी का मैदान है वो पश्चिमी बंगाल में है। और प्लासी के युद्ध के बारे में भी आप लोग जानते रहिए कि अंग्रेजों और बंगाल के नवाब के बीच में हुआ था प्लासी का युद्ध।
आगे बढ़ते हैं, एक प्रसिद्ध युद्ध है जिसको हम लोग हाइडे स्पीच का युद्ध कहते हैं। ये हाइडे स्पीच का युद्ध किसके बीच में लड़ा गया था? सिकंदर और पोरस के बीच में लड़ा गया था। ये कहाँ पर लड़ा गया था? झेलम नदी के किनारे। तो झेलम नदी के किनारे हाइडे स्पीच का प्रसिद्ध युद्ध लड़ा गया था। आगे बढ़ते हैं, तराइन के युद्ध पे चलते हैं। तराइन में दो युद्ध हुए थे। पहला युद्ध कब हुआ था? उन्नीस सौ इक्यानवे में। दूसरा युद्ध कब हुआ? उन, सॉरी, उन्नीस सौ नहीं, ग्यारह सौ इक्यानवे। उन्नीस सौ तो बहुत <laughs> गड़बड़ हो जाएगा। तो ग्यारह सौ इक्यानवे में भैया पहला युद्ध हुआ था और ग्यारह सौ बानवे में आपका दूसरा युद्ध हुआ था। पहले में कौन जीता? पृथ्वीराज चौहान। दूसरे में कौन जीता? मोहम्मद गोरी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। टीपू सुल्तान की राजधानी का क्या नाम है? तो टीपू सुल्तान जिस राज्य पर राज करता था उसका नाम है मैसूर। वर्तमान में कर्नाटक, उसका थोड़ा पोर्शन आंध्र प्रदेश और थोड़ा सा पोर्शन तमिलनाडु मिलाकर मैसूर राज्य बनता था। तो उस मैसूर राज्य की राजधानी क्या हुआ करती थी? श्रीरंगपट्टम। श्रीरंगपट्टम टीपू सुल्तान की राजधानी थी। इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, चोल वंश का अंतिम शासक कौन है? तो चोल वंश का जो अंतिम शासक है उसका नाम है राजा राजेंद्र थर्ड। तो राजा राजेंद्र थर्ड चोल वंश के अंतिम शासक हैं। चोल वंश का सबसे फेवरेट क्वेश्चन कौन सा है? तो आ, सबसे फेवरेट जो चोल वंश का क्वेश्चन है, ऐसा कौन सा राजवंश है जिसकी नौसैनिक शक्ति सबसे ज़्यादा मजबूत थी? तो नौसैनिक शक्ति के बारे में प्रसिद्ध राजवंश कौन सा है? यही आपका चोल राजवंश है। ये चोल वंश से संबंधित सबसे फेमस क्वेश्चन है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हड़प्पाकालीन एक स्थान है जो कि गुजरात में है, तो उसका क्या नाम है? तो हड़प्पाकालीन जो स्थान गुजरात में है उसका नाम है लोथल। तो लोथल से संबंधित सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न आपका जो बनता है वो ये बनता है कि हड़प्पाकालीन सभ्यता में जो बंदरगाह था उसका क्या नाम था? तो बंदरगाह जो था उसका नाम लोथल है और लोथल कहाँ पर है? गुजरात में। तो लोथल क्या है? एक बंदरगाह था जो कि गुजरात में है। आगे बढ़ते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने किया था? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना ए ओ ह्यूम ने अठारह सौ पचासी में किया था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। पुदुचेरी किसके उपनिवेश थे? तो पुदुचेरी जो उपनिवेश था वो फ्रांसीसियों का था। तो पुदुचेरी फ्रांसीसियों का उपनिवेश था, यानी फ्रांस का कब्जा था कहाँ पर? पुदुचेरी पर। और ये कहाँ पर आपके हैं? ये आपके तमिलनाडु में हैं। आगे बढ़ते हैं। नटराज, जिसको हम लोग नृत्य के देवता भी कहते हैं, ये किस राजवंश से संबंधित हैं? तो ये चोल वंश से संबंधित हैं, यानी चोल राजवंश में नटराज की मूर्ति बनाई गई थी या बनवाई गई थी। तो नटराज की मूर्ति किससे संबंधित है? चोल वंश से संबंधित है। इस चीज़ को आप जानते रहिएगा। दक्षिण भारत का एक प्रसिद्ध राजवंश है जिसका नाम है पल्लव वंश। तो इस पल्लव वंश की राजधानी कौन थी? तो पल्लव वंश की राजधानी थी कांचीपुरम। तो कांचीपुरम पल्लव वंश की राजधानी हुआ करती थी, इस चीज़ को आप जानते रहिएगा।
आगे बढ़ते हैं, महाबलीपुरम एक बहुत ही प्रसिद्ध स्थान है महाबली महाबलीपुरम। इसमें बहुत ज़्यादा मंदिर बनवाए गए हैं। इसको किसने बनवाया था? तो इसको पल्लव वंश के राज, पल्लव वंश के शासकों ने ही बनवाया था। तो पल्लव वंश ने महाबलीपुरम में बहुत सारे मंदिरों का निर्माण कराया था। इस चीज़ को भी आप जानते रहिएगा। आगे बढ़ते हैं, सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? तो ये तो सबको पता है, सबसे प्राचीन वेद हमारा ऋग्वेद होता है। इसको ज़्यादा डिटेल में पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। आगे बढ़ते हैं, ईस्ट इंडिया कंपनी पर चलते हैं। तो भारत में एक प्राइवेट कंपनी थी जिसका नाम है ईस्ट इंडिया कंपनी, इसका कब्जा हुआ करता था। इस ईस्ट इंडिया कंपनी की एक छत्र राज्य को ब्रिटिश हुकूमत में कब मिलाया गया? तो ब्रिटिश हुकूमत के नियंत्रण में ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा जीते गए राज्यों को ले लिया गया। कब लिया गया? सत्रह सौ तिरानवे में। तो सत्रह सौ तिरानवे में, सत्रह सौ तिरानवे में भैया क्या हुआ था? ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा जीते गए राज्यों को ब्रिटिश हुकूमत के नियंत्रण में ले लिया गया। आगे बढ़ते हैं, एक प्रसिद्ध आंदोलन है नक्सलवाड़ी आंदोलन। इसके बारे में तो आप जानते हैं, नक्सली या नक्सलवादी आंदोलन के बारे में जानते हैं। ये कहाँ से स्टार्ट हुआ था? ये पश्चिमी बंगाल से स्टार्ट हुआ था। पश्चिमी बंगाल में जो ऊपर यानी उत्तर का क्षेत्र है वहाँ पर एक गांव है, एक जगह है जिसका नाम है नक्सलवाड़ी। तो नक्सलवाड़ी से ही ये आंदोलन स्टार्ट हुआ, इसलिए इसका नाम नक्सलवादी आंदोलन कहा गया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। जातक कथाओं के बारे में आपने पढ़ा ही होगा। ठीक है, जातक कथाओं में किस धर्म से संबंधित है? तो ये जो जातक कथाएं हैं ये बौद्ध धर्म से संबंधित हैं। जातक कथाओं में किसके पूर्व जन्म की कथा लिखी गई है? तो जातक कथाओं में भगवान बुद्ध के पूर्व जन्म की कथा लिखी गई है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, कनिष्क के बारे में पढ़ते हैं। कनिष्क ने किस धर्म का प्रोत्साहन दिया था? तो कनिष्क ने बौद्ध धर्म के महायान शाखा को प्रोत्साहन दिया था। तो कनिष्क ने किस धर्म को बढ़ावा दिया था? बौद्ध धर्म की महायान शाखा को। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मानव के द्वारा उपयोग में लाई गई पहली धातु कौन सी है? तो मानव के द्वारा उपयोग में लाई गई पहली धातु तांबा है। इस चीज़ के बारे में हम लोग जानते ही हैं। आगे बढ़ते हैं। हड़प्पाकालीन वह स्थान जो भारत में नहीं है, तो हड़प्पाकालीन वह स्थल जो भारत में नहीं है उसके दो नाम हैं, एक है मोहनजोदड़ो और दूसरा है हड़प्पा। ये दोनों कहाँ पर है? वर्तमान समय में ये पाकिस्तान में है। तो मोहनजोदड़ो और हड़प्पा ये दोनों स्थान आपके भारत में नहीं है, अब अभी कहाँ है? पाकिस्तान में है। आगे बढ़ते हैं। मुस्लिम लीग को अलग राज्य, सॉरी मुस्लिम, एक मिनट, पाकिस्तान को अलग राज्य बनाने के लिए मुस्लिम लीग ने सबसे पहले कब मांग किया था? तो मुस्लिम लीग ने 1940 में अपने लाहौर अधिवेशन में पाकिस्तान नाम से एक अलग देश बनाने की मांग किया था। तो पाकिस्तान के नाम से एक अलग देश बनाना है, इसकी मांग मुस्लिम लीग ने 1940 में किया था और अपने किस अधिवेशन में किया था? लाहौर अधिवेशन में किया था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। सिंधु घाटी की जो सभ्यता थी उसकी प्रमुख विशेषता क्या थी? तो सिंधु घाटी सभ्यता में जो नगर बनाए गए थे, जो शहर बनाए गए थे, बहुत ही योजनाबद्ध तरीके से बनाए गए थे। यही सिंधु घाटी सभ्यता की प्रमुख विशेषता थी। इस चीज़ को आप जानते रहिएगा।
नेपोलियन का नाम तो आपने सुना होगा, इनका पूरा क्या नाम है? इनका पूरा नाम है नेपोलियन बोनापार्ट। तो नेपोलियन बोनापार्ट किस देश से संबंधित हैं? तो नेपोलियन बोनापार्ट फ्रांस से संबंधित हैं, इसको आप याद रखिएगा। यहाँ पर तीन शब्द लिखे गए हैं, स्तूप, चैतन्य और मठ। ठीक है, स्तूप, चैतन्य और मठ ये किस धर्म से संबंधित हैं? तो ये बौद्ध धर्म से संबंधित हैं और इसका मुख्य रूप से संबंध बुद्धवाद से है। तो बौद्ध चाहे तो आप बौद्ध धर्म भी कह सकते हैं, चाहे बुद्धवाद भी कह सकते हैं, जो भी आपके विकल्प में मिल जाए उस पर आप टिक लगा सकते हैं। स्तूप, चैतन्य और मठ किससे संबंधित हैं? बौद्ध धर्म से संबंधित हैं। आगे एक प्रमुख घटना है, उसको आपको रट लेना है। ये तारीख तो आपको याद ही होना चाहिए, अगर आप युवा हैं और भारत के नागरिक हैं तो 23 मार्च 1931 की तारीख आपको याद होना चाहिए। इस दिन क्या घटना हुई थी? इस दिन लाहौर की जेल में तीन क्रांतिकारी भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को फांसी दी गई थी। ठीक है, इसलिए 23 मार्च 1931 की तारीख आपको याद होना चाहिए। लाहौर की जेल में भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को फांसी दी गई थी। अब आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है इन्हें फांसी क्यों दी गई? तो 1928 में इन्होंने क्या किया था? लाहौर में एक पुलिस अधिकारी थे जिनका नाम है सांडस, सांडस की हत्या कर दी थी। अब आपसे पूछा जाएगा तो सांडस की हत्या क्यों की? क्योंकि सांडस वही पुलिस अधिकारी था जिसने लाला लाजपत राय के ऊपर लाठी चलाने का आदेश दिया था। लाठी, लाला लाजपत राय के ऊपर लाठी क्यों चलाई गई? क्योंकि ये साइमन कमीशन का विरोध कर रहे थे। अब यहाँ से कड़ियाँ आपकी जुड़नी प्रारंभ होती है कि साइमन कमीशन का विरोध करते हुए लाला लाजपत राय के ऊपर लाठी चार्ज किसने करवाया था? सांडस ने करवाया था। उस लाठी चार्ज के कारण लाला लाजपत राय जी की मृत्यु हो गई थी। उस मृत्यु का बदला लेने के लिए 1928 में लाहौर में ही सांडस की हत्या किसने किया था? भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव और बहुत सारे क्रांतिकारियों ने मिलकर इनकी हत्या कर दिया था। इसके आरोप में एक 23 मार्च 1931 को क्या हुआ था? भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव जी को लाहौर की जेल में ही फांसी दे दिया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग अपने अगले प्रश्न पर। स्वतंत्रता आंदोलन की एक प्रमुख घटना है जिसका नाम है वर्रा डकैती। तो वर्रा डकैती जो स्वतंत्रता आंदोलन की प्रमुख घटना है ये किस राज्य से संबंधित है? ये पूर्वी बंगाल से संबंधित है। पूर्वी बंगाल मतलब वर्तमान समय में बांग्लादेश। तो बांग्लादेश से संबंधित एक प्रमुख घटना थी बर्रा डकैती, जो कि स्वतंत्रता आंदोलन की बहुत ही प्रसिद्ध घटना थी। बस इतना याद रखिए कि किस, कहाँ से संबंधित है, पूर्वी बंगाल से संबंधित है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक लाल कुर्ती नाम से सेना बनाई गई थी, ये किसने बनाया था? खान अब्दुल गफ्फार खान ने बनाया था। तो लाल कुर्ती नाम से सेना खाल, खान अब्दुल गफ्फार खान ने बनाया था। इस लाल कुर्ती सेना का दूसरा नाम क्या है? खुदाई खिदमतगार। तो खुदाई खिदमतगार जो है लाल कुर्ती सेना को ही कहते हैं। बनाया किसने था? खान अब्दुल गफ्फार खान ने बनाया था भारत के स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लेने के लिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
जो वर्तमान समय का हमारा बंगाल है, जिसमें हमारा पूर्वी बंगाल और पश्चिमी बंगाल, पूर्वी बंगाल का मतलब होता है क्या? पूर्वी बंगाल का मतलब होता है वर्तमान समय में बांग्लादेश और पश्चिमी बंगाल आपका है ही। तो इस बंगाल का पुराना नाम क्या है, प्राचीन नाम क्या है? तो बंगाल का जो प्राचीन नाम है वो गौड़ है। तो इस बंगाल का मतलब आपका बांग्लादेश और पश्चिमी बंगाल दोनों मिलाकर, तो इस उसका पुराना नाम क्या है? उसका पुराना नाम है गौड़। आगे बढ़ते हैं, इब्न बतूता के बारे में पढ़ते हैं। इसके बारे में तो हम ऊपर पढ़ ही चुके हैं कि इब्न, इब्न बतूता कहाँ का यात्री था? मोरक्को देश का यात्री था। ये मोरक्को किस महाद्वीप में है? अफ्रीका महाद्वीप में है। तो अफ्रीका महाद्वीप के मोरक्को देश से इब्न बतूता भारत आया था। किसके शासनकाल में भारत आया था? मुहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आया था। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखना है, याद कर लेना है, रट लेना है। आज के लिए हम लोग बस इतने ही प्रश्न रखते हैं। इसके आगे के प्रश्नों को हम लोग अपने अगले लेक्चर में सॉल्व करेंगे। आप सभी लोगों को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।